हेलो फ्रेंट्स मेरे नए वीडियो देखते रहने के लिए मेरे वीडियो के नीचे दिये गए ये साइन सब्सक्राइब को अवश्य क्लिक करें इसके बाद ये बैल के साइन को क्लिक करें यहां इसको बॉक्स को क्लिक करने के बाद सेप करें ताकि आप नोटिफिकेशन विल hello my dear students and friends welcome back again I am here with a new video for you and we are going to talk about get plus v3 third form of the world or be plus v3 in english where we use that get plus v3 V3 or B plus V3. I just tell you some of the examples here and before we go to a topic I'd like to tell you some of the verbs or most of the verbs in English are having a meaning in Hindi like karma. जैसे अगर मैं एक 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 अग्जाम्पल लूँ यहां पे एक वर्व का जैसे मैंने कहा अगर डिसपॉइंट तो डिसपॉइंट का मतलब होता है निराश करना इसका मतलब क्या है मैं लिख देता हम यहां पे निराश करना यह इसका मतलब तर डिसपॉइंट का तो जैसे मैं आप से कहा कि तुम अपने पेरेंट्स को निराश मत करना तो यह तो सही है निराश करना लेकिन कई बार हमको बोलना होता है कि निराश मत होना तो करना तो औरेडी बर है हमारे पास लेकिन होना निराश होना जैसे मैंने आप से का आप निराश मत होईए फिर से कोशिस करिए हाना तो निराश होना के लिए हमको गैट प्लस थर्ड़वम और दिवा या बी प्लस वी थ्री से हम उसको बना सकते हैं तो जैसे मैंने का आप निराश मत होईए हाना तो डोंट इसको let's make it in English don't तो हमको यह निराश होने के लिए get का यूज़ करना पाए है don't get don't get disappointed don't get disappointed please try again तो आप निराश मत होईए या जैसे आपने अब एक और शब्द लेते हैं जैसे डिस्टर्ब होता है डिस्टर्ब तो डिस्टर्ब का मतला आपको पता है कि ब्यारधान पैदा करना तो डिस्टर्ब मुझे डिस्टर्ब मत करो ब्याउधान पैदा मत करो लेकिन आप परेशान ना हो आप उससे मत हो तो होना के लिए फिर आपको वही करना पड़ेगा तो don't get disturbed या don't be disturbed या don't be disturbed यह हम आप परेशान नहीं होई है तो होने के लिए कुछ और अगर मुझे याद आते हैं तो मैं बताता हूँ आपको इसी तरह जैसे कई बार हम कहते हैं I get paid for that work यह भी आप यूज कर सकते हो I get paid for my job जो काम मैं करता हूँ उसके लिए मुझे पैसा मिलता है I get paid for my job I paid तो मैं करता हूँ किसी को लेकिन मैं paid होता हूँ मतलब मुझे को paid किया जाता है get paid for my job आप इस तरीके से यह कर सकते हो please like this video and share that video for others subscribe to my channel to watch my new videos and I have already given my email id and skype id here in that video and below that video so you may contact me to talk to me in detail about my courses and all and after that you may have classes with me online through skype so thanks for watching that video thank you